हेलो एवरीवन, आज है सिक्स्थ जून और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं संवर्धना मदरसन इंटरनेशनल लिमिटेड, जिसको हम पहले मदरसन सूमी के नाम से जानते थे, बाद में उसका नाम चेंज हुआ। इतना ही नहीं, Motherson Sumi wiring India limited company भी पहले इसी का पार्ट हुआ करती थी, लेकिन बाद में ये अलग हुई, डीमर्ज हुई और जिनके पास संवर्धना मदरसन के शेयर्स थे उन सबको एक्स्ट्रा शेयर्स वायरिंग के भी मिले। वीडियो में बातचीत करेंगे कि 80 पे पहुंच रहा है और अभी देखा जाए तो एक बड़ी रफ्तार इसने दिखाई पिछले कुछ टाइम पर और अभी ये यहाँ पर अटका हुआ है, तेज़ी नहीं है लेकिन गिरावट भी नहीं है। तो बातचीत करेंगे कि यहाँ पर चल क्या रहा है, खरीदारी के मौके है भी कि नहीं, अगर बनेंगे तो कहाँ पर बनेंगे। वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो संवर्धना मदरसन इंटरनेशनल अस्सी रुपये का ये शेयर है। आज ना ही उतनी बड़ी तेज़ी है ना ही उतनी बड़ी गिरावट है। पिछले एक महीने में अगर आप देखोगे तो पचहत्तर से शेयर गया अस्सी रुपये के ऊपर, करेक्शन बना वापस सेवेंटी एट पर है, अब वापस भाग रहा है ये। अगर आप देखें तो तकरीबन छः परसेंट का ग्रोथ है एक महीने में, लेकिन एक साल में अगर हम देखें तो जहां था वहीं पर आ चुका है। लेकिन इस बीच एक बड़ा करेक्शन आया था और शेयर आपको मिल रहा था sixty two sixty three rupees के करीब। और अगर आप चैनल को रेगुलर फॉलो कर रहे हो, कई सारे मेरे वीडियोस थे यहाँ पर कि भैया सत्तर के नीचे अगर मदरसन मिल रहा है तो भैया खरीद लो वहाँ पर। कई सारे मेरे तब वीडियोस थे। अभी वो ये उस रेंज में जा चुका है जहाँ पर एक इनिशियल रेजिस्टेंस तो है, क्योंकि जब भी ये अस्सी से पचास, अस्सी से नब्बे की रेंज में आया है, एक प्रॉफिट टेकिंग हमें हर बार यहाँ से देखने को मिली ज़रूर है। देखिए अभी ना भारत की अगर हम बात करें तो भारत में कोई उतनी बड़ी दिक्कत नहीं है, लेकिन अभी भी अमेरिका की बात करें, चाइना की बात करें, ये और इवन अगर हम कह सकते कि ब्रिटेन वगैरह की बात करें तो वहाँ पर दिक्कत है, यूके वगैरह की बात करें दिक्कत है वहाँ पर। और इस कंपनी को अगर दिक्कत आ सकती है जा अगर वहाँ पर बाहर इंडिया के बाहर दिक्कत हुई तो, क्योंकि इन कंपनी के जो बड़े बड़े क्लाइंट्स हैं भैया वो बीएमडब्ल्यू है, मर्सिडीज़ है, फॉक्सवैगन्स है, जिनका सबसे बड़ा मार्केट अगर आप देखोगे तो यूएस हो गया, चाइना हो गया, इसके अलावा यूके हो गया, तो वो उनके बड़े मार्केट्स हैं। और दिक्कत आती है और अगर उनको दिक्कत आएगी तो इसको भी दिक्कत आएगी, क्योंकि ये वो कंपनी है जो उनको ऑटो के पार्ट्स सप्लाई करती है। लेकिन देखो मदरसन सूमी ना इस चीज़ को जानती भी है और इसीलिए मदरसन सूमी ने आज से दो साल पहले से ही एक बड़ा इम्पॉर्टेंट फैसला लिया था। कंपनी का जो जनरली ज़्यादातर रेवेन्यू आता है मदरसन सूमी का, वो आता है अपने ऑटोमोबाइल बिजनेस से। लेकिन कंपनी ने कहा था कि भैया विजन ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव उन्होंने लॉन्च किया था, ये कहा था कि पच्चीस परसेंट जितना रेवेन्यू ये प्लान करेंगे अपने नॉन ऑटोमोबाइल बिजनेस से। ऑटोमोबाइल बिजनेस पर तो फोकस रहेगा ही, लेकिन और ज़्यादा एक्सपांशन करने वाले हैं ये अपने नॉन ऑटोमोबाइल बिजनेस की तरफ। कंपनी की अगर हम बात करने जाए तो संवर्धना मदरसन का जो कैपेक्स सेट है वो चालीस परसेंट तक ग्रो हो सकता है फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में, और ये बड़ी बात है, ये काफ़ी बड़ी बात है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो Noida based company has जो स्ट्रेटेजी उन्होंने अपनी बताई है for current year, as first step Samvardhana Motherson has decided to significantly increase its investment spending in financial year 2013-2024. The company capex is in set to grow from 2183 crore to 3000 crore this year. तो कंपनी बढ़ा रही है अपना कैपेक्स जो है उसको बढ़ा रही है और कहीं ना कहीं कंपनी अपने बिजनेस पे बहुत ज़्यादा फोकस करेगी आने वाले दौर में और उसको बढ़ाने की बात तो करेगी ही करेगी। अगर हम बात करने जाए इस कंपनी को लेकर तो यहाँ पर इसका जो पी रेशियो वो 36 का है, जो कि एवरेज इंडस्ट्री पी से कम ही है। करंट रेशियो भी इनका अच्छा है, low debt to equity ratio भी है यहाँ पर। हालांकि आर ओ ई उतना अच्छा नहीं है, ना ही क्विक रेशियो उतना अच्छा देखने को मिल रहा है और प्रॉफिट मार्जिन थोड़े बहुत दिक्कत में है इनके। मार्केट कैप देखें तो 54,000 करोड़ से भी ज़्यादा का इसका मार्केट कैप है। ई पी एस 2.21 के आसपास का है। डिविडेंड हालांकि कुछ खास अच्छा पे नहीं कर रहा है, मैं कहूँगा कि बहुत ख़राब डिविडेंड पे कर रहा है ये। अगर कंपनी के डिविडेंड की अगर मैं कहूँ तो आप देख सकते हैं कि पैंसठ पैसे का इन्होंने इस साल पे किया है, पिछले साल भी पैंसठ पैसे का ही था। और जहाँ तक बात करी जाए इनके रेवेन्यू वगैरह की तो आप देखेंगे कि ग्रोथ है, बढ़िया ग्रोथ है। 22,475 करोड़ के आसपास का इनका नेट सेल्स हमें देखने को मिल रहा है, जो कि पहले पिछले साल 17,000 करोड़ का था, इससे पहले के दिसंबर क्वार्टर में 20,000, मतलब बढ़ रहा है और ये और तेज़ी से बढ़ सकता है क्योंकि कंपनी का ऑटोमोबाइल बिजनेस तो अच्छा चल ही रहा है, लेकिन साथ ही साथ कंपनी अपने नॉन ऑटोमोबाइल बिजनेस से भी बहुत बड़ा बिजनेस जनरेट कर रही है। जहाँ तक इनके प्रॉफिट्स की बात करें तो ये भी शानदार है, 650 करोड़ से भी ज़्यादा के रहे हैं, जो कि इससे पहले पिछले साल 121 करोड़ था, फिर 140 करोड़ रहा, फिर 250 करोड़ रहा, फिर 450 करोड़ रहा और अभी सीधा 650 करोड़। तो बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है और अभी अगले क्वार्टर्स में भी अगर ऐसा ही परफॉर्मेंस रहा तो चीज़ें बेहतर इनके लिए। और इतना ही नहीं, कंपनी की अगर हम बात करने जाएँ तो कंपनी में जो टोटल असेट्स है वो भी 55,000 करोड़ से भी ज़्यादा के है, जबकि इनकी लाइबिलिटीज़ है वो 18,000 करोड़ के आसपास की, सॉरी लाइबिलिटीज़ एक्चुअली में कम है। करंट लाइबिलिटी सिर्फ 15,000 करोड़ की है, जबकि करंट असेट्स उससे ज़्यादा के हैं। कंपनी के बारे में अगर हम बात करने जाए, शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में देखें तो प्रमोटर के पास 64.77% की होल्डिंग है। मार्च क्वार्टर में प्रमोटर ने एक बड़ी बिकवाली करी, पहले जो 68.16% की होल्डिंग थी वो घटकर 64.77% पर आए और 1.18% की होल्डिंग अभी भी इनकी गिरवी पड़ी हुई है। लेकिन देखा जाए ना, एक बड़ा ऑब्जर्वेशन जो है वो ये है कि यहाँ पर बेच कौन रहा है। तो पिछले दो क्वार्टर में पब्लिक, आप और हम लोग बेच रहे हैं। यहाँ पर 12.53% की होल्डिंग घट के 11.58 पर आई, फिर 9.56 पर गई। जबकि खरीद कौन रहा है? एफ आई एल्स खरीद रहे हैं। 8.24 से 10.87 पर आ गए। डी आई एल्स की भी अगर हम बात करें तो वो भी खरीदारी कर रहे हैं, 10.56 से 12.02, फिर 14.80। तो डी आई एल्स में म्यूचुअल फंड्स बड़ी क्वांटिटी में ऐड करते जा रहे हैं, यहाँ पर 7.81 से सीधा 11.44 पर आ चुके हैं। तो म्यूचुअल फंड्स ने डेफिनेटली यहाँ पर बड़े गेम खेले हैं। म्यूचुअल फंड्स यहाँ पर एडिट कर, मतलब कहते हैं कि ऐड कर रहा है, खरीदारी कर रहा है। इंश्योरेंस कंपनी के पास भी 3.11% की होल्डिंग देखने को मिल रही है। देखिए ओवरऑल बड़े बड़े फंड हाउस बड़ी क्वांटिटी लेकर बैठे हैं। और देखो ये एक वो कंपनी है जहाँ पर जो पैसा बनेगा ना, वो जनरली इनका पैसा बनता है बोनसेस के थ्रू, क्योंकि वो कंपनी है जिसने कई बार बोनस आपको दिया है। अभी पिछले साल ही इसने बोनस दिया था आपको, इससे पहले भी कई बार बोनस दे चुका है ये शेयर, और हर बार बोनस देकर इसकी जो शेयर प्राइस है एडजस्ट होते हुए हमें नज़र आए। और यही वजह है कि आज भी आपको 80 रुपये पर देखने को मिल रहा है। अगर इसने बोनस ना दिया होता, यहाँ से और कंपनी अलग ना हुई होती, तो आज भी ये हज़ारों में ट्रेड कर रहा होता इसका शेयर्स। तो देखा जाए तो कंपनी अच्छी है, लेकिन शेयर प्राइस अगर आप देखोगे, हो सकता है कि आज से 3 साल बाद अगर आप इसका शेयर प्राइस देखो तो हो सकता है कि वो 80 या 100 रुपये के आसपास ट्रेड करता नजर आए। लेकिन ये भी तय है कि उस बीच आपको एक दो बार यहाँ पर बोनस भी मिल चुका होगा। तो ये फ़ायदा इस कंपनी का जनरली जो होता है वो बोनसेस से ही आपको मिलने वाले हैं। और कंपनी डेफिनेटली अच्छी कंपनी है। इनके जो मार्केट, इनके जो कहते हैं कि क्लाइंट्स हैं, वो इंडिया में तो है ही, बड़े बड़े ऑटोमोबाइल जायंट्स इनके क्लाइंट्स तो है ही। इसके अलावा अगर हम बात करने जाए तो भैया मर्सिडीज़ से लेकर BMW से लेकर फॉक्सवैगन तक इनके बड़े बड़े क्लाइंट्स हैं। अगर इनके बिजनेस अच्छे चलते रहेंगे तो इनका भी बिजनेस अच्छा चलता रहेगा। आने वाले दौर में हम भले ही इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की बात कर रहे हैं, लेकिन फिर भी मैं मान के चल रहा हूँ कि वो इस कंपनी को उतना कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है, बल्कि इनका तो रेवेन्यू बढ़ेगा ही बढ़ेगा। गाड़ी चाहे पेट्रोल से चाहे चले, डीजल से चले, गैस से चले, इलेक्ट्रिक से चले या फिर हाइड्रोजन से चले, इनका काम है भैया पार्ट्स बेचना, उस तरीके से बनाना, और ये वो करते नजर आएंगे। तो मुझे नहीं लगता कि इस कंपनी को उतनी बड़ी दिक्कत आ सकती है। और इवन अगर इलेक्ट्रिफिकेशन होता है तो इसका भी फ़ायदा होगा ही यहाँ पर, क्योंकि जाहिर सी बात है इन ये भी तो अपने पार्ट्स बेचेंगे। तो यहाँ पर मैं यही कहूँगा आपसे कि संवर्धना मदरसन इंटरनेशनल कंपनी बहुत अच्छी है, नज़र होनी चाहिए आपकी इसके ऊपर। लेकिन अभी जिस प्राइस पर ट्रेड कर रहा है वो एटलीस्ट थोड़ा सा कॉशियस होने की ज़रूरत है, क्योंकि जब भी ये 80 से 90 की रेंज में गया है, एक प्रॉफिट टेकिंग हमें देखने को मिली है और वापस नीचे की तरफ शेयर गिरा है। और इस बार तो काफ़ी बड़ी रफ्तार इसने पकड़ी है। और देखो अभी भी मुझे देखिए शायद हो सकता है कि ये थोड़ा सा और मूव दिखा दे, यहाँ से 5-6% की तेज़ी दिखा दे, लेकिन उसके बाद एक प्रॉफिट टेकिंग आपको ज़रूर देखने को मिल सकती है जो इसको दोबारा 75 तक भी लेकर जा सकती है। और जो खरीदारी के मौके में पहले ही बोल चुका हूँ कि 70 के नीचे जाए तब तो खरीद लेना इसको। अगर आपको रिस्क लेना है तो पचहत्तर, 70 से 75 के बीच में आप चाहो तो थोड़ी बहुत क्वांटिटी ऐड कर सकते हो। बाकी की जो क्वांटिटी है वो अगर आपको मिलता है ये 60 से से 70 के बीच में, तब तो डेफिनेटली आप वहाँ पर ऐड करके चल सकते हो। ये मेरा ओपिनियन है, बाकी मर्जी आपकी है। इसके अलावा एनालिसिस के लिए जिस प्लेटफॉर्म का मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ Trade Brains, अगर आप भी इसको यूज़ करना चाहते हैं तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आप मेरा Coupon Code HSA20 का इस्तेमाल करोगे तो आपको 20% डिस्काउंट भी मिल जाएगा। कई सारे बढ़िया फीचर्स हैं, जैसे कि एक क्लिक में आप चेकआउट कर सकते हो कि पेनी स्टॉक्स में भी कौन-कौन से फंडामेंटल्स कंपनियां हैं, वो आप एक क्लिक में चेकआउट कर सकते हो। अच्छा डिविडेंड पे करने वाली कंपनी है, डेट फ्री कंपनियां कौन सी है, ब्लू चिप स्टॉक्स कौन से हैं, सब कुछ आप यहाँ पर एक क्लिक में चेकआउट कर सकते हो। वीडियो को एंड करूंगा यहाँ पर। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल अगर पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Motherson Sumi के बारे में आप क्या सोचते हैं, इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि मैं Motherson Sumi वायरिंग के ऊपर भी एक वीडियो बनाऊँ तो कमेंट में उसका नाम भी ज़रूर लिखिएगा। Thank you.